अब देखो यार, मैं मज़ाक नहीं कर रहा, ये वॉइस ओवर मैं कर रहा हूँ रात के टाइम, ठीक है, ग्यारह बज रखे हैं अभी और भाई मेरी फटके चारों रखी है। मतलब अब मैं कैसे सो पाऊँगा मुझे नहीं समझ आ रहा है। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। तो यार आपको भी पता चल गया होगा कि भैया नया अपडेट आ चुका है और नए अपडेट के साथ नए गलत सीन आएँगे, जैसे कि ये गुलाटी। ठीक है, लैंड होने के बाद बंदा क्यों फालतू में गोल गोल घूमता है ज़मीन पे यार, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। ठीक है, और ऐसा भी नहीं कि भैया अरे भाई खतरनाक लग रहा है यार, गोल घूम रहा है, नहीं यार पबजी बेकार लग रहा है बहुत। और यार नया अपडेट आ गया है तो नए गलत सीन भी आएँगे। और ये मैच है हार्डकोर, ठीक है, अभी हम खेल रहे हैं HARDCORE-MODE PUBG में। तो भैया इसमें कई सारी चीजें नहीं होती, रिलोड करने के लिए भी बटन पेलना पड़ता है, गोली उठाने के लिए भी बटन पेलना पड़ता है, गोली चलाने के लिए तो पड़ता ही है, और एम असिस्ट भी नहीं है इसमें।
एक सैक के अंदर गन नहीं है।
Enemies ahead!
और इस चीज में ना, इस मोड में एक चीज बहुत देखने को मिलती है, वो है बंदों की भीड़। ठीक है, अंधा बंदे आते हैं भाई, इतनी भीड़ तो भैया शादियों में नहीं होती जितनी भीड़ यहाँ जॉर्ज नोवो में पड़ी होती है, क्योंकि यार केडी भी नहीं गिरेगा, पॉइंट भी नहीं गिरेंगे, तो सब यहीं पे आते हैं। और यहाँ पे ये भाई ठीपीपी लेके हमें आराम से पेल देते हैं, मतलब यार बारह ही गोली होती है, मैं जाता हूँ चौड़ में, मैं बोलता हूँ यार इसको ऐसे ही पेल दूँगा, और मैं एक भी गोली नहीं मार पाता उसे। और यार इस मोड में ना चाहे आपका फोन कितना भी महँगा हो, चाहे आपने उस पर लाखों रुपए फूके हो, कतई खतरनाक फोन हो आपका, वो भी लैग होने लगता है, क्योंकि यार बंदे इतने सारे आते हैं कि क्या ही बताऊँ। जैसे यहाँ पे आ रखे पचास बंदे यहीं पे गिरे होंगे मेरे ख्याल से। और यहाँ पे मुझे आधे से ज्यादा बंदे तो निहत्ते नंगे भगते हुए दिख रहे हैं। ठीक है, मतलब इतने सारे बंदे आएँगे तो यार सबको गन नहीं मिलेगी भाई, हलवा नहीं बट रहा है यहाँ पे, गने हैं वो। तो यहाँ पे मैं हील हूल पेल लेता हूँ ना थोड़ी सी, और आगे वाले घर में ही बंदे बैठे हैं। और अगर इस मैप को, इस मोड को आप बगैर एयरफोन खेलते हो, अगर आपने कानों में तार नहीं भर रखी है तो यार आपके साथ पक्का गलत सीन होंगे।
भाई लेटा हुआ है इधर। कोई यहाँ से वो बालकनी में लेटा हुआ है।
अब इस घर के एक बंदा मैं बाहर नॉक करता हूँ, एक बंदा अंदर नॉक करता हूँ, उसके बाद भी एक बंदा यहीं पे बच रखा होता है। तो मैं धैड़ पैड़ अंदर आता हूँ, ठीक है, रिवाइव मेरे ख्याल से कर ही दिया होगा अभी तक, क्योंकि यार काफी लेट आ रहा हूँ मैं, लेकिन कोई नहीं यार, इन्हें भी पकड़ के पेलते हैं।
ये रहा। एक बंदा है।
अब ये सारे बंदे कौन सी स्क्वाड के हैं, क्यों हैं यहाँ पे, यार मेरी समझ के पार है ये सब। मतलब अभी इस घर पे मैं चार बंदे पेल चुका हूँ, एक की निहत्ते की पेटी बनाई थी, उसके बाद भी ये नौ कोए जा रहे हैं और एक बंदा आगे वाले घर पे भी आ चुका है। और ऐसा तो है नहीं कि यार लूट मेरे पे भर भर के महँगी लूटो, नहीं यार, एक सस्ती टोमी गन चला रहा हूँ मैं, वो भी बड़ी मुश्किल से, मैंने ऑटो पिकअप तो है नहीं यहाँ पे, है ना, पूरी मेहनत से उठाना पड़ता है यार। और क्लासिक में सही था यार, मतलब भाई पेटी पे खड़े हो जाओ, आंख बंद करो और सारी लूट गायब पेटी से। खैर जो भी है यहाँ पे ठीक ही है, काम चलाना पड़ेगा, HARDCORE-MODE है ये कतई। तो देखो यहाँ पे मैं हील हुल पेल लेता हूँ, आगे वाले घर पे बंदा बैठा है, पीछे वाले घर पे बंदा बैठा है, ठीक है। मैप पे कद्दू कुछ नहीं दिखेगा, तो यार जो भी करना है भैया अपने हेडफोन के दम पे करना है, आवाज के दम पे करना है, नहीं तो यार तुक्के पे लो, तुक्के भी काम कर जाते हैं। खैर हमारे ये जो आगे वाले घर पे भाई बैठे पड़े होते वो अंधा भग के जाते हैं, ठीक है। इन भाई को क्यों ऐसा लगा कि ये बच जाएंगे मुझे नहीं पता, इन्हें नॉक कर दिया है। अब एक बंदा इस घर के अंदर है।
अबे एमो वेस्ट
और देखो यार दिन ऐसे आ गए हैं कि ये जो टोमी गन है ना, इसकी भी एमओ बचा के चलानी पड़ रही है, ठीक है। पहले क्या होता था भाई, क्लासिक था भाई, दो चार बंदे गिने चुने उतरते थे, लूट की कोई कमी नहीं होती थी। अब इतने सारे बंदे उतरते हैं, सब गोली बर्बाद कर देते हैं और अपन को संभाल की गोली चलानी पड़ती है अब।
नीचे
खैर ये पता नहीं कौन सी स्क्वाड का आखिरी बंदा बचा होता है, तो भाई ऊपर रस कर रहे होते हैं। तो हाँ रास्ते में ही सीढ़ी में ही पेटी बना दी जाती है भाई की। और यार मुझे कमेंट में ये जरूर बताना कि आपको वो गुलाटी वाला सीन कैसा लग रहा है, है ना। मतलब आता है जमीन में बिल्कुल लेट जाता है पैरासूट से, यार देखो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, ठीक है। पहले क्या होता था, मैं गन देखता था, गन पे उतरता था, धड़ पेट पेटियां। अब क्या होता है, मैं गन देखता हूँ, गन पे उतरता हूँ, बंदा गोल गोल घूमता है, उसके बाद मैं जमीन पे जाता हूँ और मेरी पेटी जमीन पे होती है। तो हाँ यार मुझे जरूर बताना कमेंट में कि आपका क्या मानना है इस ये जो पलटा पलटी खेलता है ना ये उतरते उसके बारे में। देखो मुझे तो बिल्कुल भी बेकार लगा, बिल्कुल भी सही नहीं लगा। मतलब यार क्यों, पिछले एक साल से बंदा पैराशूट से उतर के सीधा खड़ा होता है, तो दूसरे साल में ऐसा क्या हो गया कि बंदे को गोल गोल घूमना है।
खैर, हमारे ये भाई यहाँ ठीपी भी लेके बैठे पड़े होते हैं ना तो इन भाई को नोक कर दिया है। मैं बोलता हूँ यार थोड़ी देर रुक जाते हैं, क्या पता इनका कोई टीममेट आ जाए। ठीक है, यहाँ तक तो कोई भी नहीं आता। और यार ये पेटियाँ देखो, इतने सारे बंदे ठिले ना यहाँ पे, और जहाँ तक मुझे लगता है ये सब के सब निहत्थे और नंगे ठिले हैं।
Enemies ahead!
और यार चाहे कुछ भी बोल लो, ये टोमी गन पे जब सप्रेसर लगता है ना भाई, जो ही आवाज आती है यार, बिल्कुल दिल खुश टाइप हो जाता है बिल्कुल ही। तो यहाँ पे हमारे भाई डीपी पेल्ले होते हैं ना, तो डीपी की एक गोली आके मेरे को लगती है, लेकिन यार टोमी गन की गोली मेरी सारी पहुँच जाती है और बंदा धैड़ पैड़ पेटी बन जाती है बंदे की। खैर यहाँ पे भाई को पेल दिया है और नोवो हो चुका है खाली, या फिर मुझे ऐसा लग रहा है और बंदे कैंप करके बैठे होंगे। खैर जो भी हो, अपन लोग यहाँ से गाड़ी लेते हैं और धैड़ पैड़ से निकल लेते हैं। और हाँ, मैं अभी भी टोमी गन चलाऊंगा क्योंकि यार क्या करें, मजबूरी है बिल्कुल।
लॉल तुम टॉमी चला रहे हो? रोक रहा हूँ इधर।
अब देखो टोमी गन एक बुरी गन नहीं है, ठीक है, पचास गोली आती है यार और पचास गोली काफी ज्यादा होती है, लेकिन अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो इसे मेरी तरह, मतलब यहाँ पे गाड़ी आ रखी है, गाड़ी में चार बंदे बैठे पड़े हैं और आप टोमी चला रहे हो तो तैयार हो जाओ क्योंकि कभी भी आपकी पेटी बन सकती है। खैर यहाँ पे मेरे पे डीपी भी है तो यही चलाते हैं। और देखो वो बंदा क्या कर रहा था, ठीक है, वो बंदा दरवाजे के सामने घंटों खड़ा था। मतलब जहां तक मुझे पता है यार, वो भूल गया था कि भैया ये हार्डकोर है, हलवा नहीं चल रहा यहाँ पे। यहाँ पे दरवाजे भी बटन पेल के खोलने पड़ते, नहीं तो यार बाहर ही रहो। खैर जब तक मैं उस पर अपना स्कोप खोलता हूँ वो बंदा दरवाजे के अंदर घुस जाता है।
किधर है?
और यार डिरॉप की गनों का तो पता नहीं, भाई पे गिल्ली सूट जरूर होता है।
अबे ऊपर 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 ऊपर।
अब देखो वो बंदा पीछे की साइड से टीपीपी ले रहा था, ठीक है, यहाँ पे मैं बैठा था, मैंने भाई को नॉक कर दिया, लेकिन इससे ये पता चलता है कि यार मिल्टा पे भी कोई ना कोई जरूर है जो कि थर्ड पार्टी करने की कोशिश करेगा। खैर यहाँ पे मैं एक आध नेट उठाता हूँ और पत्थर की तरह दे फेंकता हूँ आगे। यहाँ पे मुझे अच्छे से पता है कि एक बंदा उधर बैठा है जिसके गुलाबी कपड़े हैं, ठीक है, नेड करता हूं मैं, लेकिन यार कद्दू जो फटेगा मेरा नेड।
जाओ कवर देगा।
तो मैं नेड भी करता हूं, बंदा भी वही होता है, नेड फटता भी है, लेकिन कोई भी नॉक नहीं होता।
Enemies ahead!
हाँ दिखा। अभी किसी ने मारा उसे?
और इससे पहले कि मैं कुछ डेढ़ आईक्यू लगाता, कोई थर्ड पार्टी कर देता है। और यार मेरे को तो ये बात सोच के ही डर लग रहा है कि भाई मौत का चक्कर, सांप से टक्कर कितना खतरनाक होने वाला है इस मोड में। मतलब बंदा सांप बना होगा भाई, कद्दू भी पता नहीं चलने का। मैप पे कोई मार्क नहीं आएगा, दूर से चलाएगा तो यार भूल ही जाओ उसे सपोर्ट करना। खैर जो भी हो, उस सांप को मैं पेल देता हूँ और जैसा कि मैं बोल ही रहा था, कोई ना कोई मिल्ठा पे भी होता है तो हाँ वो बंदा अंदर आता है, अंदर से एक जो स्नाइपर टावर में बंदा होता है, उसकी पेटी बना देता है। तो यार हम आ जाते हैं और ढीठ की तरह इसको पेलने के लिए तैयार हो जाते हैं। और हमारे ये भाई अंदर आके अपनी ही चौड़ में उस बंदे को लूट रहे होते हैं, जिसे शायद मैंने डीपी से नॉक किया था। खैर, हम भी लूटेंगे यार मतलब देखो, अपन ने नॉक भी किया, पेटी भी बना दी तो यार लूटना तो बनता ही है। तो मैं लूट ही रहा होता हूँ, देख ही रहा होता हूँ कि भाई आखिरकार टोमी गन छोड़ूँगा मैं। मतलब सही है यार, टोमी गन काम आ जाती है, लेकिन ए के एम ए के एम होती है यार ए के एम डी पी चलाने में अलग टाइप का मजा आता है। और भाई पे ए डब्ल्यू एम भी पड़ी होती है तो यार ठीक है मतलब स्कोप के नाम पे मेरे पे सिर्फ थ्री एक्स है, लेकिन काम चला ही लेंगे।
वाह लाल।
अब यहाँ पे हमारे भाई सिर्फ और सिर्फ इसलिए जिंदा है क्योंकि यार इस मोड में एम असिस्ट बंद होता है कतई। मतलब क्लासिक में क्या होता है, देखो अगर आप आसपास गोली चलाते हो तो आपका एम सेट हो जाता है एम असिस्ट की वजह से और सीधा बंदे पे जाके लगता है। लेकिन यार ये हार्डकोर है तो हलवा नहीं चल रहा है यहाँ पे। तो हाँ, अगर कोई आपको कैंप करके पेलने की कोशिश करता है तो आप पे मौका है बचने का।
के अंदर ही है
खैर हमारे भाई यहाँ पे इस कोने में कैंपिंग लगा के बैठ जाते तो यार हम लोग आते अंदर और भाई की सीधा पेटी बनती है। तो देखो यार इसमें मैंने एक चीज ये भी देखी कि भैया जिसकी Sniping सस्ती है ना, जैसे कि मेरी, उसकी Sniping हजार गुना ज्यादा सस्ती और हो जाएगी। मतलब क्लासिक में क्या होता है, अगर आप सर के अगल बगल रखते हो भैया अपना स्कोप तो यार सर पे गोली लग ही जाती है। लेकिन इसमें भाई, इसमें है एम असिस्ट ऑफ, तो यार सर के अगल बगल गोली रखते हो और हल्का सा भी चूक जाते हो ना तो आपकी गोली कद्दू भी नहीं लगेगी। तो देखो तुम्हारे भाई ने स्नाइपर उठा रखी है, ए डब्ल्यू एम उठा रखी है, तुम्हारे भाई की Sniping सस्ती है तो यार तैयार हो जाओ क्योंकि इसमें हजार गुना और सस्ती हो जाएगी। और यार गलती से हेडशॉट लगना उतना ही मुश्किल हो जाएगा। खैर यहाँ पे देखो आगे ड्रॉप हुआ होता है और ड्रॉप पे मुझे दिखती है दो बोट, है ना, मतलब एक बोट होती तो मैं समझ जाता है ठीक है क्या पता कोई गया होगा, लेकिन भैया दो बोट है वहां पे तो पक्का कुछ ना कुछ गलत सीन चल रहे हैं। तो करना क्या यार, Sniping करने की कोशिश करता हूं मैं यहां से।
बंदा है दो बंदे।
लाल पेटी बन गई सीधा बेचारे।
अब यार इस मोड में पॉइंट माइनस नहीं होगा, केडी माइनस नहीं होगी, तो बंदे कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है। अब ये पता नहीं कौन से नशे थे, दो बोट थी वहां पे, एक ड्रॉप, एक बंदा बोट में बैठ के उस बंदे को पेलता है जो ड्रॉप लूट रहा होता है पानी में, है ना। तो बंदा उसे पेलता है, मैं उसे पेल देता हूँ यार, मतलब ठीक है केडी कोडी माइनस नहीं होगी, लेकिन यार इतने ज्यादा गलत सीन भी मत करो कि पानी में जाके लड़ रहे हो, वो भी बोट बूट में बैठ के, भाई खतरनाक ही सीन थे। तो हाँ यार इस गलत सीन के लिए लाइक लुइक पेल दो, कतई पेल के रख दो। जैसे उस बंदे ने नीले पानी में उस बंदे की पेटी बनाई, आप लाइक के बटन को पेलो और नीला कर दो उसे बिल्कुल ही। और हाँ भाई लोग, अगर आपने अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया है रिहो टीवी पे, तो यार फॉलो करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, वहां पे तुम्हारा भाई डेली लाइव स्ट्रीम करता है। और अभी पोको मोबाइल का गिव अवे चल रहा है, तो हाँ यार जल्दी आओ इससे पहले कि खत्म हो जाए। मतलब दिक्कत किधर आ रही है, सिर्फ पबजी खेलना है और आप पे मौका है पोको जीतने का। खैर यहाँ पे मैं आगे आता हूँ, बंदे को सोचता हूँ कि हेड पे स्नाइपर शॉट चिपका दूं, लेकिन भाई हमारे पीक ही नहीं करते, तो मैं सीधा गाड़ी ठोकता हूँ।
हम्म। तेरे पीछे से आ रहा है।
अब हमारे भाई को मेरे फुट स्टेप तो आ गए थे, लेकिन ये बंदा बिजी था मेरे टीममेट की पेटी बनाने में, है ना। मतलब मेरे टीममेट पे गोली चला रहा है, मैं अंदर आता हूं और भाई की पेटी भी बना देता हूं। खैर यहाँ पे मुझे एटेक्स वगैरह मिल चुका है, तो यार तैयार हो जाओ, तुम्हारा भाई Sniping करने वाला है। और देखो यार बंदे कहाँ कहाँ चढ़ के बैठे हैं, ठीक है। मतलब इसमें पॉइंट का भी चक्कर नहीं है, केडी का भी चक्कर नहीं है, उसके बाद भी बंदे कतई छत छुत में चढ़ के बैठे होते। तो मैं यहाँ से जा ही रहा होता हूँ, लाल जून भी यहीं होता है और बंदा भी यहीं पे छत के ऊपर खड़ा होता है बिल्कुल।
मैप पे नहीं आना चाहिए बस। क्या मारते
तो यहाँ पे हम भाई के पीछे आके गाड़ी रोक के सर पे चटका देते हैं एडब्ल्यूएम, और भाई को होश ही नहीं आता, ठीक है। मतलब आप देखो भाई कितने दिक्कत में है, छत में चढ़े थे हमारे भाई, बिल्कुल चोड़ में थे, नॉक हो गए। अब जब उतरे हैं तो दीवार के बगल में बैठे पड़े हैं, दरवाजे के बगल में बैठे हैं, जो कि खुल ही नहीं रहा है। और जिस हिसाब से वो बंदा जीने की आस छोड़ चुका है ना, मुझे लगता है भाई का कोई भी टीममेट बाकी नहीं है यहाँ पे। तो मैं क्या करता हूँ, गाड़ी को यहाँ लाता हूँ और यहाँ पे देखने को मिलता है हमारे एक भाई गाड़ी पे ही बैठे हैं, और यार गाड़ी पे कतई महंगी स्किन लग रखी है। तो मैं क्या करता हूँ, बस ऐसी मजाक करने लगता हूँ, है ना, देखता हूँ कि यार कैसे इसे पेला जाए, उतने में ही ये होता है।
अबे हाँ। आ गया।
फक
ठीक है तो मुझे लगता है यहाँ पे कोई भी नहीं बच रखा है। एक बंदे को छत पे पेला, एक बंदे का नेट नशे दे गया है तो भाई नंगे गाड़ी में बैठे थे, लेकिन उतने में ही अचानक से मुझे नहीं पता क्या जोश चढ़ता है इस बंदे को। जो बंदा ऊपर कमरे में कैंप कर रहा होता है, वो धड़ पैड नीचे आ जाता है। मतलब यार मुझे लगा था कमरा खाली है भाई, कहाँ से आ गए बंदा, कब से बैठा था, किसी को नहीं पता।
हाँ पता है पता है। ओह भूल गया यार।
अब देखो यार, मैं मज़ाक नहीं कर रहा, ये वॉइस ओवर मैं कर रहा हूँ रात के टाइम। ठीक है, ग्यारह बज रखे हैं अभी और भाई मेरी फटके चारों रखी है। मतलब अब मैं कैसे सो पाऊँगा मुझे नहीं समझ आ रहा है है ना? और यार बस मैं ये आशा कर रहा हूँ कि आप ये वीडियो रात को ना देख रहे हो, क्योंकि यार मैं नहीं चाहता कि आपकी नींद में गलत सीन हो जाए। खैर यहाँ पे देखो आगे मुझे दो बंदे दिखते हैं, इनमें से मेरे ख्याल से एक बंदा बगैर हेडफोन खेल रहा होता है, तो भाई को पता ही नहीं चलता कि किधर से गोली चल रही है, इसलिए भाई को यार कवर लेने में बहुत ही ज्यादा टाइम लग जाता है, हद से ज्यादा टाइम।
चले।
और सिर्फ और सिर्फ इन दो बंदों को पेलने के लिए न जाने कितनी गोलियाँ फूक दी मैंने। ठीक है भाई, शॉट लगा रहा हूँ, लग ही नहीं रहा है, सर के पास रखने की कोशिश कर रहा हूँ भाई, गोली लग के नहीं दे रही है, बड़ी मुश्किल से नॉक करता हूँ और यहाँ पे स्मोक बन चुका है।
वही है। मैं रोक रहा हूँ। हो रहा। नाइस ब्रो
अब किस्मत में कभी-कभी गलती से हेडशॉट लिखा नहीं होता, लेकिन हाँ बॉडी शॉट यार लग ही जाता है। तो बंदा ऊपर बैठा होता है भाई, एम फोर सप्रेस स्प्रे देते हम पे, लेकिन यार कद्दू कुछ नहीं उखड़ता हमारा। मैं नीचे आता हूँ, बंदा कूद के कवर में जा ही रहा होता है कि भाई की हवा में पेटी बन जाती है। तो हाँ भाई लोग यार, अगर आपने इस हवा में पेटी बनाने वाले शॉट के लिए लाइक नहीं पेला तो यार लाइक पेलना मत भूलना, पेल के रख दो। और मुझे ये भी बताना कि आपको वो नई शॉटगन मिली क्या एक भी बार, वो जो ड्रॉप में मिलती है ना, आरबी डीबीएस, डीबीएस भाई मेरे को एक बार मिली और यार चलाया मैंने, मजा टैप ही आ गया यार, सही है, काफी बढ़िया है। और आखिरी बंदा भी यही है।
अब यहाँ पे मेरी गन में एक आखिरी गोली बची होती है और यार बंदा भी आखिरी होता है तो सीधा सर पे। ठीक है, ये मुझे भी पता है गलती से लगी है, लेकिन हाँ सीधा सर पे लगती है, किस्मत चमकती है, गलती से हेडशॉट हो जाता है और बंदे की सीधा पेटी बनती है। तो बस भाई लोग यार, आज की वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। मुझे ये बताना मत भूलना कि आपको नया अपडेट कैसा लगा। ठीक है, मेरा तो एक ही कहना है, नया अपडेट नए गलत सीन। मतलब यार पुराने अपडेट में इतने गलत सीन हो रखे हैं मेरे साथ, तो यार नए में क्या नहीं होगा। और यार वो जो उतरते वो बंदा गोल गोल घूमता है ना यार, उससे मेरी कई बार पेटी बन चुकी है बगैर मतलब। ऊपर कूदता हूं बंदा नीचे गुलाटी पेल के पहुंच जाता है यार, तो वो तो भाई हद से खराब चीज लगी मुझे। और ब्राइटनेस भी भाई अजीब सी कर दी है, मतलब भाई ज्यादा ही चमकीला दिखता है। अब मैं थंबनेल कैसे बनाऊंगा बढ़िया बढ़िया। खैर आज की वीडियो में इतने भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। आपको अपडेट कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना।